Universal technical classes में आप सभी का हार्दिक स्वागत। बच्चों, आरटीओ इंस्पेक्टर की वैकेंसी के अंदर जो है आईसी इंजन और ऑटोमोबाइल दोनों से मिलाकर जो है 120 प्रश्न के आसपास आते हैं। ये बात ध्यान रखनी है। 2013 की वैकेंसी में भी इसी प्रकार से आया था। आज हम शुरू करेंगे हीट इंजन। सबसे पहले देखते हैं हम हीट इंजन। हम इंजन वाला ही पोर्शन देखेंगे, IC engine, CI engine, SI engine, ये ध्यान रखना। हीट इंजन, हीट इंजन किसे कहते हैं? यानी कि ऊष्मा इंजन जिसे हम कहते हैं। ऐसा इंजन जो हीट एनर्जी जो है उसको क्या कर दे, कन्वर्ट करके किसमें बदल दे, मैकेनिकल एनर्जी के अंदर। मैकेनिकल एनर्जी के अंदर जो है बदल दे उसको, उसे हम कहते हैं हीट इंजन, या हम कह सकते हैं केमिकल एनर्जी। केमिकल एनर्जी जो है उसको कन्वर्ट करके मैकेनिकल एनर्जी के अंदर बदल दे, यांत्रिक ऊर्जा के अंदर बदल दे, तो उसे हम कहेंगे हीट इंजन। ये बात ध्यान रखनी है। क्लियर? ऐसी मशीन जो केमिकल एनर्जी को मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट कर देती है उसे हम कहते हैं हीट इंजन। हीट इंजन का हम क्लासिफिकेशन की बात करें तो हीट इंजन जनरली दो टाइप के होते हैं, उसकी तरफ हम बात करें तो हीट इंजन हमारे पास दो टाइप के होते हैं। एक होता है बच्चों external combustion engine, external combustion engine, दूसरा होता है internal combustion engine, internal combustion engine. External combustion engine का मतलब है बाह्य दहन इंजन, कंबशन का मतलब होता है दहन, ये हो गया आंतरिक दहन इंजन। एक्सटर्नल कंबशन इंजन जो है बच्चों ये टू टाइप्स का होता है, जिसमें होता है हमारे पास टरबाइन इंजन, टरबाइन इंजन और स्टीम इंजन जो है इसके अंतर्गत आते हैं। और इंटरनल कंबशन इंजन की हम बात करें तो internal combustion engine two types में है। एक होता है हमारे पास compression ignition engine, compression ignition engine, और दूसरा है हमारे पास स्पार्क इग्निशन इंजन।
ये ध्यान रखना है। Spark ignition engine, compression ignition engine. Ignition का मतलब होता है प्रज्वलन, ये बात ध्यान रखनी है। कंबशन का मतलब है यहाँ पे दहन, ठीक है। एक्सटर्नल कंबस्चन इंजन और internal combustion engine. External combustion engine वह इंजन है जिसमें फ्यूल को किसी ऐसे स्थान पर भट्टी में, फर्नेस के अंदर जलाकर वहाँ से एनर्जी उत्पन्न करके उसका यूज करते हैं हम। जैसे हम बात करें स्टीम इंजन की, इस प्रकार से हमारे पास जो है ये एक पिस्टन है और एक हमने प्रेशर कुकर ही ले लो जनरली, ठीक है। ये अपने पास बॉयलर है, ये बॉयलर है। बॉयलर के अंदर जो है हमने, बॉयलर के अंदर क्या किया हमने, हीट उत्पन्न करके जो है पानी का स्टीम बना लिया। इस स्टीम से हम जब इस पिस्टन पर प्रहार करेंगे तो पिस्टन को मूवमेंट मिलेगी, रेसिप्रोकेटिंग मोशन, जिसके कारण जो है ये हो गया हमारा एक्सटर्नल कंबस्चन इंजन, यानी कि जिसमें फ्यूल को किसी ऐसे स्थान पर बाहर, सिलेंडर के बाहर जलाया जाता है, उसे हम एक्सटर्नल कंबस्चन इंजन कहते हैं। इंटरनल कंबस्चन इंजन जो होता है बच्चों, उसमें क्या होता है, हम देखते हैं कि उसमें इनलेट और एग्जॉस्ट वाल्व होते हैं और उसमें जहाँ तो इंजेक्टर लगी होगी, इंजेक्टर किसमें होगी, कंप्रेशन इग्निशन इंजन में, या इंजेक्टर के स्थान पर क्या होगा, स्पार्क प्लग। स्पार्क प्लग जो होता है वो स्पार्क इग्निशन इंजन में होता है, ठीक है, और इसमें भी पिस्टन है, ठीक है। अगर कंप्रेशन इग्निशन इंजन है तो कंप्रेशन इग्निशन इंजन में सक्शन स्ट्रोक के समय केवल फ्रेश एयर जो है अंदर जाती है सिलेंडर में और उसी को कंप्रेस करते हैं तो उसका टेम्परेचर बढ़ जाता है, उस पर डीजल का जो है स्प्रे किया जाता है तो वो चल जाता है। यानी कि जिसमें सिलेंडर के अंदर फ्यूल को जलाया जाता है उसे हम कहते हैं इंटरनल कंबस्चन इंजन। ये बात ध्यान रखनी है। क्लियर यहाँ पे? चलिए आगे। जो हमारे पास कंप्रेशन इग्निशन इंजन है ये भी दो भागों में बटा हुआ है। एक होता है हमारे पास डीजल इंजन और दूसरा होता है हमारे पास crude oil engine. Crude oil engine, ये ध्यान रखना है, क्रूड ऑयल इंजन और डीजल इंजन। और जो है स्पार्क इग्निशन इंजन जो है ये होते हैं पेट्रोल इंजन और दूसरा होता है गैसोलीन इंजन।
ये ध्यान रखना है। एक गैसोलीन इंजन है, एक पेट्रोल इंजन है, और स्पार्क इग्निशन इंजन को शॉर्ट में एसआई इंजन कहते हैं, कंप्रेशन इग्निशन इंजन को हम शॉर्ट में सीआई इंजन कहते हैं, और ये हो गया हमारे पास आईसी इंजन, ये ध्यान रखना है। और इसे हम ईसीई e कह सकते हैं, एक्सटर्नल कंबस्चन इंजन, बाह्य दहन और आंतरिक दहन। उसके बाद देखिए सबसे इंपॉर्टेंट, स्पार्क इग्निशन इंजन और कंप्रेशन इग्निशन इंजन दोनों ही टू स्ट्रोक या फोर स्ट्रोक हो सकते हैं, ये बात ध्यान रखनी है। ये दोनों ही जो है या तो फोर स्ट्रोक हो सकते हैं या टू स्ट्रोक, टू स्ट्रोक हो सकते हैं या फोर स्ट्रोक, ये ध्यान रखना है। ये भी हो सकते हैं दोनों ही, four stroke two stroke, diesel engine भी टू स्ट्रोक फोर स्ट्रोक हो सकता है, और हमारे पास पेट्रोल इंजन भी जो है ये भी टू स्ट्रोक और फोर स्ट्रोक हो सकते हैं, टू स्ट्रोक और फोर स्ट्रोक हो सकते हैं, ये बात ध्यान रखनी है। क्लियर है यहाँ पे? चलिए आगे चलते हैं। हीट इंजन, ये हीट इंजन का क्या है, क्लासिफिकेशन है, क्लासिफिकेशन ऑफ हीट इंजन, ये ध्यान रखना है। हीट इंजनों का वर्गीकरण, हीट इंजन टू टाइप्स होते हैं, compression ignition, sorry external combustion engine और internal combustion engine. Internal combustion engine जो है जिसमें सिलेंडर के अंदर दहन किया जाता है फ्यूल का, उसे हम कहते हैं, जिसमें सिलेंडर के बाहर जो है फ्यूल को किसी भट्टी में या किसी ऐसे स्थान पे जलाया जाता है उसे हम कहते हैं एक्सटर्नल कंबस्चन इंजन। ज़्यादातर स्टीम इंजन हो गया, ये सारी चीज़ें जो है ध्यान में रखनी है। क्लियर यहाँ पे? चलिए आगे चलते हैं, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। चलिए अब यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट लिखिए, देखिए कुछ इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है हमारे लिए। देखिए सबसे पहले जब हम बात करें तो 1769 के अंदर जेम्स वॉट ने, जेम्स वॉट जो है इसने स्टीम इंजन बनाया था। पहला स्टीम इंजन जो है जेम्स वॉट द्वारा बनाया गया, ये बात ध्यान रखनी है। भाप इंजन की खोज की थी किसने, जेम्स वॉट ने। इसके बाद हम बात करें तो इसके बाद जो है लगभग अपने 1805, 1805 में निकोल्स अगस्त ऑटो ने, इसने क्या बनाया, पेट्रोल इंजन, पहला पेट्रोल इंजन बनाया, ये बात ध्यान रखनी है 1805 के अंदर निकोल्स अगस्त ऑटो, इसीलिए इसे ऑटो साइकिल पर आधारित इंजन भी कहते हैं, ऑटो साइकिल पर आधारित इंजन, क्योंकि इसकी खोज ही ऑटो नामक वैज्ञानिक ने की है। इसके बाद हम बात करें 1876 के अंदर जो है पहला टू स्ट्रोक इंजन, टू स्ट्रोक इंजन जो है पहला ये बनाया था sir Dugald Clerk, Dugald Clerk द्वारा। डुगाल्ड क्लार्क ने जो है पहला टू स्ट्रोक इंजन बनाया था, ये बात ध्यान रखनी है। इसीलिए टू स्ट्रोक इंजन को हम क्लार्क साइकिल भी कहते हैं, क्लार्क साइकिल भी कहा जाता है टू स्ट्रोक इंजन को, ये बात ध्यान रखनी है। इसके बाद हम बात करें अठारह सौ बानवे यानी कि 1892 के अंदर सीआई इंजन यानी कि पहला कंप्रेशन इग्निशन इंजन जिसमें कंप्रेस्ड एयर का यूज किया गया, उसकी खोज की थी रुडोल्फ डीजल ने, रुडोल्फ डीजल ने। इसीलिए सीआई इंजन जो है कंप्रेशन इग्निशन इंजन, इसे डीजल इंजन कहते हैं क्योंकि इसके खोज करता है रुडोल्फ डीजल, ये बात ध्यान रखनी है। क्लियर यहाँ पे। इसके बाद हम बात करें तो इसके बाद जो है हमारे पास लगभग 1950 के अंदर की हम बात करें, 1930, इसके बाद जो है 1930 के अंदर पहला पी सीरीज इंजनों की आधारशिला, पी सीरीज इंजन जो है उनको रखने वाला व्यक्ति है परकिंसन। परकिंसन नामक वैज्ञानिक ने आधुनिक इंजन जो है ना वो सारे के सारे पी सीरीज इंजन के अंतर्गत आते हैं, ये बात ध्यान रखनी। उसके बाद है 1954 के अंदर जो है रोटरी इंजन, रोटरी इंजन जिसे हम कहते हैं वेंकल इंजन। वेंकल इंजन जो है इसकी खोज करने वाला व्यक्ति है रोटरी इंजन जिसमें रोटर घूमता है। देखिए इंजन में दो प्रकार का मोशन है, गति के आधार पर दो प्रकार के इंजन है, एक रेसिप्रोकेटिंग मोशन के आधार पर, दूसरा रोटरी मोशन के आधार पर। रोटरी मोशन के आधार पर केवल एक इंजन है जो हमारे पास है रोटरी इंजन, जिसे हम वेंकल इंजन भी कहते हैं। इसकी खोज जो है मिस्टर फ्लेक्स वेंकल ने की थी, मिस्टर फ्लेक्स वेंकल ने की थी, ये बात ध्यान रखनी है। क्लियर यहाँ पे ये था अपना हीट इंजन का क्लासिफिकेशंस। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएं और नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं। धन्यवाद।